नमस्ते फ्रेंड्थो हाल लड्डू अपाल जी के लिए चार तरह के पटके में नहेंगे कपड़े को लंबे में कट किया है इसमें ग्लू लगाके दोनो तरह देने किनारे के तरफ लगाएं दूसरी तरफ इस तरह देने कर देने किनारि इस्टिक कर दिया है यह पटका बनके त्यार है सेकंड पटके को भी इसी साइज में कट किया है इसके किनारे में लेस्टिक कर रही हूँ दोनों तरफ लेस्टिक कर देंगे नीचे की तरफ लटकन वाली लेस्टिक कर देंगे इससे बहुत अच्छा लुक आएगा यह बहुत जल्दी बन जाता है इस तरह इसे सेकंड पटका बनके तरड पटके के लिए कपड़े को इस तरह से डबल पीसेस में कट किया है इसकी छोटी-छोटी प्लीट्स बनाएंग बारीक-बारीक प्लीट्स बनाएंगे इस सेटन का कपड़ा लिया है इसको अच्छी तरह से बर्न कर लिया है ताकि इसके रेशे ना निकले दूसरी तरफ भी इसी तरह चोटी-छोटी प्लीट्स मनाते हुए सिलाई लगा देंगे इस सिलाई लगा लिया है नीचे की तरफ ग्लू लगाएंगे और लेस को स्टिक करेंगे सिलाई के उपर इस तरह से लेस स्टिक कर देंगे दूसरी तरफ भी इसी तरह स्टिक कर देंगे दोनों तरफ किनारे में भी लेस स्टिक कर रही हूँ इस तरह से पटका बनके तयार है फूर्थ पटके के लिए मैंने या फ्लावर लिया है six flower लिये हैं three three flower लगाएंगे उसमें four four beads डाल रही हूँ एक flower में चेयों को भी इसी तरह तयार कर लेंगे यह चोटे आले beads लिये हैं तीन तीन करते हुए इसको इस तरह से knot लगा लेंगे दोनों गुच्छे बनाएंगे इससे तरह से दो-दो knot लगा देंगे knot लगा दिया एक्स्ट्रा को कट कर दिया है इसके अंदर से knot के अंदर से सुई निका लेंगे इसमें बड़े beads डालेंगे इस तरह से इसमें पूरे बड़े बीट्स लगाएंगे इस तरह से लटकन लगा देंगे फ्लावर वाले नौट से इसको निकालके अची तरह से लॉक कर देंगे इस तरह से चार तरह के पटके बन के तयार हैं यह बनने के बाद बहुत सुन्दान लगते और जल्दी बनते हैं आप भी अपने लड़ वापाल जी के लिए जरूर बनाएं